हेलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि W.J.E. में केमिस्ट्री में most important chapters कौन से हैं और कौन से chapters को हम पहले study करें ताकि कम से कम टाइम में maximum score कर सके फ्रेंड्स आगरम के मिस्ट्री में syllabus की बात करें तो class 11 और class 12 के सभी chapters included है मतलब के total 32-35 chapters present है जिसमें से कहीं से भी कोई भी questions आ सकते हैं और W.J.E. में total 40 questions आते हैं मतलब कि यहां physics की तरह one-on-one situations भी हो सकते हैं कुछ chapters के लिए और कुछ chapters के लिए one-on-one situations नहीं भी हो सकते हैं मतलब कि कुछ chapters ऐसे होंगे जिनसे सिरिफ एक ही questions आएंगे और कुछ chapters ऐसे भी हैंगे जिनसे एक से ज्यादा questions आएंगे तो हमारे पास better option यही है कि हम उन chapters पर focus के लिए जिनसे एक से ज्यादा questions आते हैं क्योंकि हमारे पास time भी बहुत कम है और syllabus भी बहुत ज्यादा इन सभी chapters से about 2-3 questions आते हैं और full predictable से देखा जाये तो about 7-10 questions आते हैं जो के बहुत importance है तो friends आप इन chapters को note कर ले और इन chapters पर focus करें और इनी chapters को पहले करने की कोशिश करें इन chapters के बाद जो most important chapters है वो है chemical thermodynamics, carboxylic acid and its derivatives, alcohol, phenol, ether, biomolecules और यहाँ पर जो सारे listed chapters इन सब को कोशिश करें के पहले पहले attempt कर सके और study कर सके क्योंकि इन से भी अच्छे खासे questions आते हैं लेकिन आप पहले उनी chapters को करें जो हमने थोड़ी देर पहले ही discuss किया हुआ है क्योंकि उन से दो या दो से ज्यादा questions आने के chances है और हमारे पास time कम होने के वज़े से हमें उनी chapters पर ज्यादा focus करना है उसके बाद अगर आप चाहें तो इन सारे chapters को कर सकते हैं जिसमें most important है solid states, solutions and other chapters यहाँ पर हमने listed किया हुआ है सब्सक्राइब करें चाहें तो नोट कर सकते हैं सो फ्रेंस conclusion यही है कि आप सोचना बंद करें कि कल से start करेंगे या फिर इस काम के बाद start करेंगे बस अपनी study और preparation को जल्दी से जल्दी start कर लें और chemistry में start इन सभी चैप्टर से करें जिनसे ज्यादा से ज्यादा marks के questions आते हैं और आप physics या math के भी important chapters को discuss करना चाहते हैं तो आप हमारा वीडियो देख सकते हैं जिसमें हमने physics और math के भी important chapters को discuss किया हुआ है friends अगर आपको किसी भी किसी इनकी doubt है तो आप हमसे comment में पूछ सकते हैं और आप इस चैनल को subscribe करने क्योंकि हम आगे कुछ और वीडियो अप्लोड करेंगे जिसमें हम exam से related tips और tricks को discuss करेंगे और अगर आप किसी भी वीडियो को request करना चाहते हैं तो हमसे comment में जागे request कर सकत हैं और हम कोसिस करेंगे कि आप तक उस वीडियो को जल्दी से जल्दी पहुंचाएं